नमस्कार दोस्तों, मैं सुनीता कथा मंथन में आप सबका स्वागत करती हूँ। कथा मंथन में आज की कहानी है पूस की रात। लेखक मुंशी प्रेमचंद। हलकुल ने आकर अपनी स्त्री से कहा, सहना आया है, लाओ जो रुपए रखे हैं उसे दे दूँ। किसी तरह गला तो छूटे। मुन्नी झाड़ू लगा रही थी, पीछे फिरकर बोली, तीन ही तो रुपए हैं, दे दोगे तो कंबल कहाँ से आवेगा? माघ पूस की रात हार में कैसे कटेगी? उससे कह दो फसल पर रुपए दे देंगे, अभी नहीं। हल्कू एक क्षण अनिश्चित दशा में खड़ा रहा। पूस सिर पर आ गया। कंबल के बिना हार में रात को वह किस तरह से नहीं सो सकता। मगर सहना मानेगा नहीं, घुड़कियां जमाएगा, गालियां देगा, बला से जाड़ों मरेंगे पर बला तो सर से कटेगी। यह सोचता हुआ स्त्री के समीप आकर खुशामद करते हुए बोला, ला दे दे, बला तो छूटे, कंबल के लिए दूसरा उपाय सोचूंगा। मुन्नी तुरंत उसके पास से दूर हट गई और आंखें तर्रती हुई बोली, कर चुके दूसरा उपाय, जरा सुनो तो कौन उपाय करोगे? कोई खराब दे देगा क्या कंबल? ना जाने कितनी बाकी है जो किसी तरह चुकने ही नहीं आती है। मैं कहती हूँ तुम क्यों नहीं खेती छोड़ देते? मर मर कर काम करो, उपज हो तो बाकी दे दो, चलो छुट्टी हुई। और बाकी चुकाने के लिए तो हमारा जन्म हुआ है, पेट के लिए मजदूरी करो, ऐसी खेती से बाज आए, मैं रुपए ना दूंगी ना दूंगी। हल्कू उदास होकर बोला, तो क्या गाली खाऊं? मुन्नी ने तड़प कर कहा, गाली क्यों देगा, क्या उसका राज है? मगर यह कहने के साथ ही उसकी तनी हुई भौहें ढीली पड़ गई। हल्कू के उस वाक्य में जो कठोर सत्य था, मानो एक भूषण जंतु की भांति उसे घूर रहा था। उसने जाकर आले पर से रुपए निकाले और लाकर हल्कू के हाथ पर रख दिए और फिर बोली, तुम छोड़ दो अब की खेती, मजूरी में के सुख से एक रोटी खाने को तो मिलेगी, किसी की धौंस तो ना चलेगी। अच्छी खेती है, मजूरी करके लाओ, वह भी उसी में झोंक दो। उस पर यह धौंस। हल्कू ने रुपए लिए और इस तरह बाहर चला मानो अपना हृदय निकाल कर देने जा रहा हो। उसने मजूरी से एक एक पैसा काटकर तीन रुपए कंबल के लिए जमा किए थे, वह भी आज निकले जा रहे थे। एक एक पग के साथ उसको मस्तक अपनी दीनता के भार से दबा जा रहा था। पूस की अंधेरी रात, आकाश पर तारे ठिठुरते हुए मालूम होते थे। हल्कू अपने खेत के किनारे ऊख के पत्तों की एक छतरी के नीचे बांस के खटोले पर पुरानी गाड़ी की चद्दर ओढ़े कांप रहा था। खाट के नीचे उसका संगी कुत्ता जबरा पेट में मुंह डाले सर्दी से कूं कूं कर रहा था। दो में से एक को भी नींद ना आती थी। हल्कू ने घुटनियों को गर्दन से चिपकाते हुए कहा, क्यों रे जबरा, जाड़ा लगता है? कहता था घर में पुआल पर लेट रहा है, यहाँ क्या लेने आया है? अब ठंड खाओ। मैं क्या करूं, जानते थे क्या मैं हलवा पूरी खाने आ रहा हूँ जो दौड़े दौड़े आगे चले आए? अब रो नानी के नाम को। जबरा ने पड़े पड़े दुम हिलाई और अपनी कू कू को दीर्घ बनाता हुआ एक बार जमाई लेकर चुप हो गया।
उसकी श्वान बुद्धि ने शायद ताड़ लिया कि स्वामी को मेरी कू कू से नींद नहीं आ रही है। हल्कू ने हाथ निकालकर जबरा की पीठ चलाते हुए कहा, कल से मत आना मेरे साथ, नहीं तो ठंडे हो जाओगे। यह रान पछुआ ना जाने कहाँ से बर्फ़ लिए आ रही है। उठूं फिर एक चिल्लम भरूं। किसी तरह रात तो कटे, आठ चिल्लम तो पी चुका। यह खेती का मजा है और एक एक भागवान ऐसे पड़े हैं जिनके पास जाड़ा जाए तो गर्मी से भगरा घबरा कर भागे। मोटे मोटे गद्दे, लिहाफ, कंबल, मजाल है कि जाड़े का गुजर हो जाए। तकदीर की खूबी है, मजदूरी हम करें और मजा दूसरे लूटे। हल्कू उठा और गड्ढे में से जरा सी आग निकालकर चिल्लम भरी। जबरा भी उठ बैठा। हल्कू ने चिल्लम पीते हुए कहा, पिएगा चिल्लम, जाड़ा तो क्या जाता है, जरा मन बहल जाता है। जबरा ने उसके मुंह की ओर प्रेम से छलकती हुई आंखों से देखा। हल्कू बोला, आज और जाड़ा खा ले, कल मैं यहाँ पुआल बिछा दूंगा, उसी में घुसकर बैठना, तब जाड़ा न लगेगा। जबरा ने अगले पंजे उसकी घुटनियों पर रख दिए और उसके मुंह के पास अपना मुंह ले गया। हल्कू को उसकी सांसें गर्म लगी। चिल्लम पीकर हल्कू फिर लेटा और निश्चय करके लेटा कि चाहे कुछ हो अब की सो जाऊंगा, पर एक ही क्षण में उसके हृदय में कंपन होने लगा। कभी इस करवट कभी उस करवट, पर जाड़ा किसी पिशाच की भांति उसकी छाती को दबाए हुए था। जब किसी तरह ना रहा गया तो उसने जबरा को धीरे से उठाया और उसके सिर को थपथपा कर उसे अपनी गोद में सुला लिया। कुत्ते की देह से जाने कैसी दुर्गंध आ रही थी, पर वह उसे अपनी गोद से चिपटाए हुए ऐसे सुख का अनुभव कर रहा था जो इधर महीनों से उसे ना मिला था। जबरा शायद समझ रहा था कि स्वर्ग यही है और हल्कू की पवित्र आत्मा में तो उसे कुत्ते की प्रति घृणा तक की गंध तक ना थी। अपने किसी अभिन्न मित्र या भाई को भी वह अपनी इतनी तत्परता से गले ना लगाता। वह अपनी दीनता से आहत ना था जितने आज उसे इस दशा पे पहुंचा दिया। इस अनोखी मैत्री ने जैसी जैसे उनकी आत्मा के सब द्वार खोल दिए। सहसा जबरा ने किसी जानवर की आहट पाई। इस विशेष आत्मीयता ने उसमें एक नई स्फूर्ति पैदा कर दी थी जो हवा के ठंडे झोंकों को तुच्छ समझती थी। वह झपटकर उठा और छतरी के बाहर आकर भौंकने लगा। हल्कू ने कई बार चुमार कर चुमका कर बुलाया, पर वह उसके पास ना आया। हार में चारों तरफ दौड़ दौड़ भौंकता रहा। एक क्षण के लिए आ भी जाता तो तुरंत दौड़ता। कर्तव्य और हृदय में अरमान की भांति उछाल रहा था। किसी तरह एक घंटा और गुजर गया। रात ने शीत की हवा से धधकना शुरू किया। हल्कू उठ बैठा और दोनों घुटनों को छाती से मिलाकर सिर को उसमें छिपा लिया। फिर भी ठंड कम ना हुई। ऐसा जान पड़ता था सारा रक्त जम गया है, धमनियों में रक्त की जगह हिम बह रहा है। उसने झुककर आकाश की ओर देखा कि कितनी रात और बाकी है। अभी तो आधी रात भी नहीं बीती। ऊपर सप्तऋषि ऊपर आ जाएंगे तब जाकर कहीं सवेरा होगा। अभी पहर भर और रात बाकी है। हल्कू के खेत में कोई एक गोली के टप्पे पर आमों का बाग था।
पतझड़ शुरू हो गई थी। बाग में पत्तियों का ढेर लगा हुआ था। हल्कू ने सोचा चलकर पत्तियाँ बटोरूं, आज उन्हें जलाकर खूब आग तापूं। रात को कोई मुझे पत्तियाँ बटोरते देखेगा तो भूत समझेगा। कौन जाने कोई जानवर ही छिपा बैठा हो, मगर अब तो बैठा नहीं रहा जाता। उसने पास के अरहर के खेत से जाकर कई पौधे उखाड़ लिए और उनकी एक झाड़ू बना ली और फिर हाथ में सुलगता हुआ उपला लिए बागीचे की तरफ चला। जबरा ने उसे देखा तो पास आया और दिम हिलाने लगा। अब नहीं रहा जाता रे जबरू, चल बगीचे से बत्तियां बटोर कर तापे, तब सोएंगे, अभी तो बहुत रात बाकी है। जबरा ने कूकू कहकर सहमति प्रकट की। बगीचे में खूब अंधेरा छाया हुआ था और अंधकार में निर्दय पवन पत्तियों को कुचलता हुआ चला जा रही थी। वृक्षों से ओस की बूंदें टप टप नीचे टपक रही थी। एकाएक हवा का झोंका मेहंदी की खुशबू लिए आया। कैसी अच्छी महक आई जबरू, तुम्हारे नाक में भी आई? हल्कू ने कहा। जबरा को कहीं जमीन पर हड्डी पड़ी मिल गई, वह उसे चिचोड़ रहा था। हल्कू ने आग जमीन पर रख दी, पत्तियां बटोर ली और जरा देर में ही पत्तियों का एक अंबार लग गया। हाथ ठिठुरे जाते थे, नंगे पांव गले जाते थे, पर वह पत्तियों का पहाड़ खड़ा कर रहा था ताकि इस अलाव से वह ठंड को जलाकर भस्म कर दे। थोड़ी देर में अलाव जल उठा। बाकी लौ ऊपर वाले वृक्ष की पत्तियों को छू छू कर भागने लगी। उस स्थिर प्रकाश में बगीचे के विशाल वृक्ष ऐसे मालूम होते थे मानो उस अथाह अंधकार को अपने सिरों पर संभालते हुए जान पड़ते थे। हल्कू अलाव के सामने बैठा आग ताप रहा था कि एक क्षण में उसने दोहरा दोहर भी उतारकर बगल में दबा ली और दोनों पांव फैला दिए, मानो ठंड को ललकार रहा हो। तेरे जो जी में आए सो कर। ठंड की असीम शक्ति पर विजय पाकर वह विजय गर्व के हृदय से फूला न समाता था। उसने जबरा से कहा, क्यों रे जब्बर, अब ठंड नहीं लग रही? जबरा ने कू कू कर सहमति प्रकट की। अगर पहले उपाय सूझा होता तो इतनी ठंड क्यों खाते बोल? जबरा ने भी पूछ लाई। बोले, चलो अच्छा चलो आओ खेल खेलते हैं, अलाव को कूद कर पार करें, देखे कौन निकल जाता है। अगर जल गए तो बच्चा मैं दवा ना करूंगा। जबरा ने उस अग्नि राशि को कातर नेत्रों से देखा। मुन्नी से ना कह देना, नहीं तो लड़ाई करेगी। यह कहता हुआ वह उछला और अलाव के ऊपर से साफ निकल गया। पैरों में जरा सी लपट लगी, पर कोई बात नहीं। पर जबरा आग के इर्द गिर्द घूमकर उसके पास खड़ा हुआ। हल्कू ने कहा, नहीं नहीं नहीं, चलो इसके ऊपर से कूदो। वह फिर कूदा और अलाव के इस पार आ गया। पत्तियां जल चुकी थी, बागीचे में फिर अंधेरा छा गया था। राख के नीचे कुछ ऐसे आग बाकी थी जो हवा का झोंका आ जाने पर जरा सा जग उठती थी, पर एक क्षण में फिर बंद कर लेती थी। हल्कू ने फिर चद्दर ओढ़ ली। गर्म राख के पास बैठा हुआ गीत गुनगुनाने लगा। अब उसके बदन में गर्मी आ गई थी, पर ज्यों ज्यों शीत बढ़ती जाती थी आलस्य दबाए लेता था। जबरा जोर से भौंक कर खेत की ओर भागा। हल्कू को ऐसा मालूम हुआ कि जानवरों का एक झुंड उसके खेत में आया है। शायद नील गायों का झुंड था। उनके कूदने दौड़ने की आवाज़ें साफ कान में आ रही थी, पर ऐसा मालूम हुआ कि खेत में चर रही हैं। उनके चबाने की आवाज़ भी चर चर सुनाई दे रही थी।
पर उसने दिल से कहा, नहीं, जबरा के रहते हुए कोई जानवर खेत में नहीं आ सकता, नहीं तो वह नोच ही डालेगा, मुझे भ्रम हो रहा है। अब तो कुछ सुनाई नहीं देता, मुझे भी ही धोखा हो रहा है। उसने जोर से आवाज़ लगाई, जबरा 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 भौंकता रहा, उसके पास ना आया। फिर खेत के चरे जाने की आहट मिली। अब वह अपने को धोखा न दे सका, उसे अपनी जगह से हिलना जहर लग रहा था। कैसा दंदयाया हुआ बैठा हुआ था। इस जाड़े पाले में खेत में जाना, जानवरों के पीछे दौड़ना असूझ जान पड़ता था। वह अपनी जगह से ना हिला। उसने जोर से आवाज़ लगाई, ली हो ली हो ली हो। जबरा भौंक उठा। जानवर खेत चर रहे थे, फसल तैयार है, कैसी अच्छी खेती थी, पर ये दुष्ट जानवर उसका सर्वनाश किए डालते हैं। हल्कू पक्का इरादा करके उठा और दो तीन कदम चला, पर एकाएक हवा का ऐसा ठंडा चुभने वाला बिच्छू के ढंग सा झोंका लगा कि फिर भुजते हुए अलाव के पास आ बैठा और राख कुरेद कर अपनी ठंडी देह को गरमाने लगा। जबरा अपना गला फाड़े डालता था, नील गायें खेत का सफाया किए डालती थीं और हल्कू गरम राख के पास शांत बैठा हुआ था। अकर्मण्यता ने रस्सियों की भांति उसे चारों तरफ से जकड़ रखा था। उसी राख के पास गर्म जमीन पर वह चादर ओढ़कर सो गया। सवेरे जब उसकी आंख खुली तब चारों तरफ धूप फैल गई थी और मुन्नी कह रही थी, क्या सोते ही रहोगे? तुम यहाँ आकर रम गए और उधर सारा खेत चौपट हो गया। हल्कू ने उठकर कहा, क्यों, क्या तू खेत से होकर आ रही है? और नहीं तो क्या, सारे खेत का सत्यानाश हो गया, भला ऐसा कोई सोता है? तुम्हारे यहाँ मड़ैया डालने से बताओ तो क्या हुआ? अरे हल्कू ने बहाना बनाया कि मैं तो मरते मरते बचा हूँ, तुझे अपनी खेत की पड़ी है। पेट में ऐसा दर्द हुआ कि मैं ही जानता हूँ। दोनों फिर खेत की डांड पर आए, देखा तो सारा खेत रौंदा पड़ा हुआ था और जबरा मड़ैया के नीचे चित्त लेटा है, मानो प्राण ही ना हो। दोनों खेत की दशा देख रहे थे। मुन्नी के मुख पर उदासी छाई हुई थी, पर हल्कू प्रसन्न था। मुन्नी ने चिंतित होकर कहा, अब मजूरी कल के माल गुजारी भरनी पड़ेगी। हल्कू ने प्रसन्न मुख से कहा।